नमस्कार शूताओं मैं वैशाली बरसेया फिर से हाजिर हूँ आप सभी के सामने एक नए पॉड़कास्ट के साथ इसके कंटेंट राइटर है किरीश बिलोरे मुकुल और टक्नीकी सहीयोग सिधार्द गौतम का है इस्पिनोजा यहूदी परिवार में जन में एक सत्यार्थी थे इससे पहले कि हम इस्पिनोजा की बात करें यहां हम बता देना चाहते हैं कि उन सभी को दार्शनिक ना कहकर सत्यार्थी कहा गया है अब आप सोचेंगे कि जिसे योग अब तक दार्षनिक मान रहा है उसे यहाँ दार्षनिक नहीं कहा गया बलकि उसे सत्यार्थी के रूप में संबोधित किया गया है दरसल बात यह है कि दार्षनिक शब्द की कोई एक सुनस्चित परिभाशा नहीं है दार्शने को सत्य के अनवेशक, गंभीर, मिमानसक सिधानतों के प्रतिपादक आदी माना जाता है अंतिम सत्य अर्थात भ्रह्म सत्य की खोज में लगा हुआ व्यक्ति साधक ही है हम सभी इस दिशा में लगे हैं और सत्यार्थी भी एक साधक की तरह हर तथ्य का विशलेशन करते हुए निशकर्ष देते रहते हैं उनका जन्म 1632 में एमस्टर्डम में हुआ था और उनकी मृत्यू 1677 में हुई थी इस्पिनोजा के दर्शन की मुख्य विशेश्टाएं हैं पैन्थीजम इस्पिनोजा के अनुसार इश्वर और प्रकृति एक है उनके अनुसार इश्वर कोई व्यक्तिकत देवता नहीं है संपूल भ्रहमाण का एक अद्वित्य तत्व है तर्कवाद इस्पिनोजा तर्कवाद के प्रबल समर्थत थे उन्होंने तर्क और गणित के माध्यम से इश्वर मनुश्य और भ्रहमाण के संबंदों को समझाने की कोशिश की है तर्कवादी होने के बावजूद वे नास्तिक ना थे नैतिकता इस्पिनोजा के अनुसार सच्ची नैतिकता तर्क संगतता पर अधारित होती है उन्होंने मानव भावनाओं और इच्छाओं का सही ज्यान ही सच्ची स्वतंत्रता की कूंजी माना राजनीती, इस्पिनोजा ने व्यक्तिगत स्वतंत्रता और लोकतंत्र का समर्थन किया, उन्होंने राजी और धर्म को अलग रखने की वकालत की, इस्पिनोजा की कुछ प्रमुक रचनाएं हैं Ethics, God, Man and His Well-Being, Political Treatise, Treatise on the Amendment of the Intellect, इस्पिनोजा के घटक, दर्शनों में द्वेत, अद्वेत और उसके कई उपवर्गों का चिंतानाता है, इस्पिनोजा इसमें से भ्रम्म तत्व के रूप में अद्वेत को ही स्विकार करते हैं प्रमुक कृती, Ethics, इस्पिनोजा की सबसे प्रसिध कृती, Ethics है, जिसमें उन्होंने गणितिय तरीके से अपने दर्शन को प्रस्तुत किया है इस्पिनोजा की विचारों ने कई दार्शनिकों को प्रभावित किया है, जिन में इमेनुएल कांट, फ्रेडरिक शेलिंग और हेगल शामिल है, धन्यवाद